सुल्तानपुर से हमारे संवाददाता नईम खान की स्पेशल रिपोर्ट। स्कूल चले हम, ना भवन ना कोई सुविधा, कैसे पढ़ेंगे हम? आपने प्राथमिक शालाएं तो बहुत देखी होंगी, पर आज हम आपको एक ऐसी प्राथमिक शाला दिखाने जा रहे हैं जो सिर्फ नाम की प्राथमिक शाला है, बाकी के बच्चों की पढ़ाई लिखाई के लिए कोई सुविधा नहीं है। जी हां, हम बात कर रहे हैं रायसेन जिले के सुल्तानपुर के वार्ड तेरह के ग्राम दुनाय में, जहां बच्चों के भविष्य से खिलवाड़ किया जा रहा है। यहां बच्चों की पढ़ाई का जिम्मा तो मास्टरों को दे दिया है, लेकिन यहां स्कूल भवन का निर्माण भी नहीं किया गया है। पिछले दस साल से यह प्राथमिक शाला कभी इमली के पेड़ के नीचे लगाई जाती है तो कभी तिरपाल के नीचे भेड़ बकरियों के तबेले में लगती नजर आती हैं, जबकि यह पूरा क्षेत्र पर्यटन एवं सांस्कृतिक मंत्री वर्तमान भोजपुर विधानसभा क्षेत्र के विधायक सुरेंद्र पटवा का है, लेकिन जनप्रतिनिधि अधिकारी का इस ओर किसी का ध्यान ही नहीं है। यहाँ बच्चे किन परिस्थितियों में अपनी पढ़ाई पूरी करने को मजबूर हैं। बस आती हैं सुविधाएं कि तो सुविधाओं के नाम पर यहाँ कुछ नहीं। बच्चों की पढ़ाई लिखाई के लिए ना टाट पट्टी की व्यवस्था है, ना पानी की व्यवस्था है, ना शौचालय की व्यवस्था है, ना ही मास्टरों के बैठने के लिए कुर्सी या टेबल की व्यवस्था है। यहाँ मास्टर एवं ग्रामीणों के सहयोग से दो कुर्सी एक तिरपाल की व्यवस्था की गई है, जिसमें बच्चों को उसी तिरपाल की छत बनाकर पढ़ाया जा रहा है। स्कूल भवन की बजाय बच्चों को तिरपाल के नीचे पढ़ाई करने को मजबूर होना पड़ रहा है। प्रशासन के अधिकारियों, जनप्रतिनिधियों और नेताओं को शर्मसार करने वाली बात है। पिछले दस साल से बिना भवन के इस तरह के बच्चे यहां पढ़ रहे हैं, लेकिन किसी ने इस ओर ध्यान नहीं दिया। और कहते हैं कि हम इक्कीसवीं सदी में हैं, हमारा देश साक्षर हो रहा है, हमारे देश में लोग इंजीनियर, डॉक्टर, एसपी, कलेक्टर बन रहे हैं। क्या ऐसे ही बनेंगे तिरपाल के नीचे पढ़कर? कुछ समय पहले स्कूल भवन के लिए राशि छह लाख छियालीस हजार रुपए स्वीकृत की गई थी, जिसमें उस राशि का भी बंदर बांट कर दिया गया है। इस छह लाख छियालीस हजार रुपए में एक दीवार और चार पिलर के कालम भरकर छोड़ दिया है, जिसमें बच्चे तिरपाल तानकर पढ़ाई कर रहे हैं। गर्मियों में तो बच्चे इमली के पेड़ के नीचे पढ़ लेते हैं, मगर बरसात शुरू होने के कारण बच्चों की पढ़ाई प्रभावित होती है। बरसात होने से चार महीने तक बच्चों की छुट्टी कर दी जाती है। छुट्टी का कारण स्कूल भवन न होना, बारिश में तिरपाल के नीचे बैठने में पूरी तरह से भींग जाते हैं। बच्चों के बस्ते, किताबें भींग जाती हैं और बीमारी में पड़ जाती हैं। अगर इस तरह शासन की योजनाओं का बंडर बंदर बांट किया जाएगा तो इन योजनाओं में बच्चों तक नहीं पहुंचने दिया जाएगा, तो कैसे पढ़ेगा इंडिया और कैसे बढ़ेगा इंडिया? ऐसा नहीं है कि भवन ना होने की जानकारी किसी अधिकारी या जनप्रतिनिधि को ना हो।
सबको जानकारी होने के बाद भी भवन का निर्माण नहीं किया गया और ना ही बच्चों की समस्या सुनने कोई आया है। 2009 में बच्चों के भविष्य को अंधकार में डाल रखा है। मास्टर द्वारा कई बार लिखित में आवेदन दिए गए, लेकिन कोई किसी की नहीं सुनवाई होती है। स्कूल भवन पर कोई सुविधा न होने से कुछ बच्चों ने तो पढ़ाई तक छोड़ दी है। वहीं अपने माँ बाप के बच्चों का मामा कहलाने वाला पूर्व सीएम शिवराज सिंह चौहान उनके भांजा भांजी किन परिस्थितियों में पढ़ रहे हैं।
बहुत कीचड़ मच जाता है हम
हम्म हम्म।
पानी पीने घर जाते हैं।
हम्म यहाँ पे नहीं है पानी की व्यवस्था?
नहीं सर।
और?
स्कूल भवन है आपका?
स्कूल भवन भी नहीं है ये टूटा फूटा है इसमें पढ़ते हैं तिरपाल लगा के।
हम्म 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 हम्म।
अच्छा।
और बरसात में कैसी समस्या होती है इसमें पढ़ने?
बहुत समझ।
समस्या के साहब स्कूल बन ही नहीं रहा कम से कम दस एक साल हो गया ऐसे ही देख रहे हैं अब शिकायत लगाते कोई सुनता नहीं है आते जाते हाँ बन जाएगा आज बन जाएगा कल बन जाएगा ऐसे में पाँच साल निकाल दिए। अभी तक कोई काम नहीं हुआ है अभी तक और क्या है। अब बारिश होती है तो बच्चे कहाँ पढ़ेंगे बारिश में पढ़ेंगे भग जाते हैं बेचारे कभी पढ़ते कभी नहीं पढ़ते और क्या है।
और शौचालय वगैरह और पानी वगैरह की क्या सुविधा है?
बार पानी वगैरह की कोई व्यवस्था नहीं है हेडपम्प कोई नहीं है न शौचालय है लेटरिन बाथरूम कुछ भी नहीं है। हैं, कहाँ जाएँ निस्तार के लिए कुछ भी नहीं है यहाँ पे और क्या।
व्यवस्था नहीं हो रही बिल्कुल भी। पैसा आते तो खा जाते पैसा वैसा कुछ नहीं आ रहा बिल्कुल। और दस पंद्रह साल से ऊपर हो गए कुछ नहीं बन रहा बिल्कुल भी। लेटरिंग बाथरूम पानी का कुछ नहीं है बिल्कुल भी।
पर एक टपरे के नीचे एक चबूतरे पर पढ़ाते थे पहले 2004 में। और 2004 के बाद 2010 में ये संस्था यहाँ शासकीय प्राथमिक शाला उबदुल्लागंज से उठ किसी अगल बगल से उठ के आई यहाँ पर संस्था शासकीय प्राथमिक शाला दोनों टोला हुआ फिर ये। 2010 से यहाँ पर स्कूल भवन नहीं है और ये स्कूल भवन बना है 2014 में जो अधूरा आधा अधूरा पड़ा हुआ है। इस शासकीय प्राथमिक शाला दोनाय टोला का राशि जो है यहाँ के जो वरिष्ठ अधिकारी उन लोगों ने खा गए तो ये अधूरा।
अजयगढ़ से हमारे संवाददाता अनिल गुप्ता की रिपोर्ट। कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने मनाई राष्ट्रपिता की पुण्यतिथि। अजयगढ़ में आज कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने स्थानीय सुधा लाज में भारत के राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की पुण्यतिथि मना, मनाई गई। उन्हें मन से याद किया गया। आज के कार्यक्रम में सबसे पहले सभी कार्यकर्ताओं ने महात्मा गांधी की प्रतिमा में श्रद्धा सुमन अर्पित किए। इसके बाद आए हुए अतिथियों द्वारा राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के जीवन पर प्रकाश डाला गया। कार्यक्रम के मुख्य रूप से राम अवतार तिवारी, दिनेश एवं कई अन्य कार्यकर्ता उपस्थित रहे और अपने अपने विचार रखे गए।